हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करेंगे message writing. Message किस तरह लिखा जाता है, इसका क्या फॉर्मेट होता है। पहला क्वेश्चन मैसेज मैसेज होता क्या है, तो मैसेज और हम क्यों लिखते हैं। तो मैसेज एक कम्युनिकेशन का मेथड है जिसमें हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं दूसरे पर्सन से डायरेक्टली। और ये होता है information informal piece of communication होता है। इसमें हम आमने सामने बात नहीं करते बल्कि पेपर के थ्रू बातें करते हैं, हम वहाँ पे मैसेज लिख के बातें करते हैं। मैसेज लिखते वक्त हमें कौन कौन सी बातों को ध्यान रखना चाहिए। तो मैसेज लिखते वक्त हमें सम इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बस वही देनी चाहिए और we should request someone to do something. हम किसी को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि ये चीज़ तुम्हें कर, आपको करनी है। मैसेज में हम माफ़ी मांग सकते हैं, हम एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं, हम छोटा सा इन्फॉर्मल पीस ऑफ कम्युनिकेशन दे सकते हैं। और मैसेज हमेशा क्या होता है, बहुत ही शॉर्ट होना चाहिए और उस पर्सन का नाम भी इंक्लूडेड होना चाहिए जिसको हम मैसेज लिख रहे हैं, तभी तो पता चलेगा किसको मैसेज हम लिख रहे हैं। राइटर का नाम भी होना चाहिए मैसेज में ताकि ये पता चल सके कि मैसेज किसके द्वारा लिखा गया है। डेट और टाइम ज़रूर होना चाहिए मैसेज में। और message need message need not to be written complete sentence, it should be omit article, fine verb and conjunction. Message ज़रूरी नहीं का बिल्कुल कंप्लीट सेंटेंस लिखे, इस जितना छोटा हो सके हम उसको उतना छोटा में लिख सकते हैं। अब यह मैसेज का फॉर्मेट देख लेते हैं। सबसे पहले एक बॉक्स बना के हमें लिखना होता है मैसेज। आप ऊपर मैसेज लिखेंगे, बीच में जहाँ पे मैसेज लिखते हैं उसके बीचों बीच में हमें मैसेज लिखना है, थोड़ा बोल्ड लिख सकते हैं। उसके बाद हमें सबसे पहले डेट डालना होता है, फिर टाइम डालना होता है कि हमने मैसेज कब लिखा है और किसको लिखा है। अगर हमने सिस्टर को लिखा है तो सिस्टर, ब्रदर को ब्रदर, जिसका जिसको भी लिखेंगे उसका नाम लिखेंगे। उसके बाद हमारी छोटी सी बॉडी होगी, बिल्कुल टू द पॉइंट, डायरेक्ट और छोटा सा। उसके बाद योर्स, अपना नाम यहाँ पे कंपलसरी लिखेंगे। तो यहाँ पे छोटा सा मैसेज है जो कि बहुत ही स्मॉल लिखा हुआ है। मैं आपको एक क्वेश्चन की हेल्प से समझाती हूँ। अब यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन है, your parents are not at home as you are about to leave for your cricket match. आपके पेरेंट्स आपके घर पे नहीं हैं और आप अपने क्रिकेट मैच के लिए जा रहे हैं। And phone rings, the caller identifies himself as Mrs Mister Bhatia, the friend of your father's invites your family for dinner at his home. आपका फ़ोन बजता है और आप फ़ोन जब उठाते हो तो आपको पता चलता है कि वो तो मिस्टर भाटिया है, आपके पापा के फ्रेंड है और उन्होंने आपकी फैमिली को इनवाइट किया है अपने घर पे डिनर पे। Write a message which you which you will leave for your parents. तो आपको एक मैसेज लिखना है कि जो भी कन्वर्सेशन आपकी मिस्टर भाटिया से हुई तो आपको एक मैसेज लिखना है अपने पेरेंट्स के लिए क्योंकि वो घर पे नहीं है। अब हम मैसेज कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हम लिखेंगे ऊपर मैसेज, उसके बाद हम लिखेंगे डेट, क्योंकि जिस दिन आपने लिखा है हम उस दिन की डेट डालेंगे। उसके बाद टाइम, जब का हम, जब हम लिखेंगे तब का टाइम। डियर पेरेंट्स, आप यहाँ किसको लिख रहे हैं, अपने पेरेंट्स को लिखेंगे, तो डियर पेरेंट्स। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे papa's friend mister Bhatia was called. तो किसने कॉल किया था, डायरेक्ट लिखेंगे बिना कोई आगे पीछे इन्फॉर्मेशन दिए कि पापा के फ्रेंड मिस्टर भाटिया ने कॉल किया था। And he have invited us for dinner at his home, और उन्होंने हमें अपने घर डिनर, डिनर के लिए इनवाइट किया था। तो ये सारी जो लाइन है ये आप बिल्कुल क्वेश्चन से हूबहू यहाँ से वो लिख सकते हैं, मिस्टर भाटिया ये वाली line. I am leaving for my cricket match, और आप कहाँ जा रहे हो अपने क्रिकेट मैच के लिए, योर्स, और यहाँ पे अपना नाम से आप लिख सकते हो। तो ये बिल्कुल शॉर्ट था हमारा, ये जो हमारा मैसेज है बिल्कुल शॉर्ट, शॉर्ट मैसेज था। इससे आपको ईजिली जो मैसेज हम देना चाहते थे ये ईजिली समझ में आता है क्या देना चाहते हैं। तो आपको भी मैसेज एकदम बिल्कुल शॉर्ट लिखना है, कोई डिटेल नहीं लिखनी ज़्यादा, जो आप बोलना चाहते हो बिल्कुल वही पॉइंट पे हम फोकस करेंगे। तो I hope you like it, please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, bye.